Hi guys, welcome to creating wealth. तो देख लेते हैं एक बार HFCL का जो है चार्ट कि कैसा चार्ट जो है इसका बना हुआ है और आगे किस तरीके की जो है पोजीशन आपको जो है इस स्टॉक में देखने को मिल सकती है, किस तरीके का बिहेवियर जो है ये स्टॉक दिखा सकता है और इसका रिजल्ट भी जो है नज़दीक है क्वार्टर वन का। यहाँ पे अगर आप ये देखेंगे 2015 से लेके जो है मैंने ये चार्ट लिया है, 2014 का भी जो है आप देख सकते हैं, 2014 से लेके और अभी तक का चार्ट जो है ये दिखा रहा है कि स्टॉक जो है 2014 से लेके 2020 की जो एरिया में ये स्टॉक जो है घूम रहा था उसको तो जो है ये क्रॉस कर चुका है, उस बाउंडेशन से तो जो है ये निकल चुका है और कहीं ना कहीं जो है उसके ऊपर एक काम जो है करने में जो है ये अब इस समय पे कैपेबल है, उस तरीके से अगर देखा जाए तो। अब यहाँ पे अगर आप एक चीज़ ये ज़रूर देख रहे होंगे कि 2021 में जो इसका जो लो था वो था करीब पच्चीस रुपये के आसपास का। तो पच्चीस रुपये का अगर लो आप देखेंगे और स्टॉक इस समय पे जो है चल रहा है वो करीब चल रहा है सिक्सटी सेवन रुपीज़ के आसपास। यहाँ पे स्टॉक में एक बिकवाली अच्छी खासी हुई भी है, ऊपर से करीब करीब सौ रुपये के आसपास तक जो है ये स्टॉक गया था जनवरी के मंथ में, और वहाँ से देखेंगे तो इसके अंदर जो है अच्छी खासी बिकवाली हुई है। लेकिन आप ये ज़रूर देखेंगे कि अपने इस साल के इस साल के जो है पहले महीने के अंदर जो है स्टॉक ने एक अपना हाई बनाया है, जबकि मार्केट देखेंगे तो अक्टूबर से कहीं ना कहीं इंडेक्स जो है एक मंदी के माहौल में जो है देखने को मिल रहा है, लेकिन स्टॉक ये वाला जो है इसने जनवरी के मंथ में जो है अपना हाई बनाया, मतलब इस साल के फर्स्ट मंथ में जो है ये हाई बना के आया है। ये वाली कैंडल जो है ये इंडिकेट कर रही है और ये कैंडल कहीं ना कहीं जो है इस तरीके की कैंडल जो है बनी है कि जहां से फॉल जो है एक अच्छा खासा आता हुआ दिखा है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे शूटिंग स्टार कैंडल बनी, शूटिंग स्टार कैंडल बनने के बाद में फिर कहीं ना कहीं जो है इसके अंदर एक फॉल आया और फॉल आने के बाद में फिर अब आप देखेंगे कि स्टॉक जो है दोबारा से कहीं ना कहीं एक अपसाइड इसके अंदर आती हुई दिखी और अपसाइड आने के बाद में फिर से जो है इसके अंदर एक फॉल आया। मतलब ये एरिया आप जो देख रहे हैं इस एरिया में एक अच्छा खासा फॉल जो है स्टॉक दिखा चुका है। जिस तरीके से मार्केट का माहौल मूड माहौल बिगड़ा है, इस स्टॉक का भी जो है मूड माहौल बिगड़ता हुआ दिखा है। लेकिन अब यहाँ पे आप एक चीज़ ये और नोटिस कर रहे होंगे कि ये वाली जो कैंडल जो बन रही है अभी अभी ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, जुलाई की कैंडल जो है बन रही है ये, और इसने कंप्लीटली जो है जून वाली कैंडल को जो है बिल्कुल ब्लॉक कर दिया, मतलब पूरा कंप्लीटली जो है उसको ढक दिया है। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं मैं आपको बताऊं एक बुलिश एनगल्फिंग पैटर्न टाइप का जो है बनता हुआ दिख रहा है। ये कैंडल जो है ये इंडिकेट कर रही है कि यहाँ से बुलिश एनगल्फिंग पैटर्न जो है ये स्टॉक बनाता हुआ दिख रहा है। हालांकि ये कैंडल जब तक पूरी नहीं होगी जुलाई वाली, जब तक जो है ये कहना थोड़ा मुश्किल रहेगा, लेकिन फिलहाल आप देखेंगे अभी जस्ट हाफ मंथ जो है हुआ है और इस वाली कैंडल ने प्रीवियस वाली कैंडल का जो मतलब प्रीवियस वाली जो कैंडल की जो बॉडी थी उसको कम्प्लीटली जो है ढक दिया है। तो यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग जो है एक कहीं ना कहीं मोमेंटम में स्टॉक जो है चलता हुआ दिख रहा है। तो बेसिकली यहाँ पे ये ज़रूर इंडिकेट कर रहा है ये स्टॉक की बाइंग अच्छी है, बिल्कुल जो है यहाँ पे एक अच्छा खासा ये जो बेस जो बना है ये कहीं ना कहीं एक वर्कआउट करता हुआ दिखेगा, काम करता हुआ दिख भी रहा है फिलहाल। तो यहाँ पे ज़रूर जो है इस स्टॉक को बाई किया जा सकता है। अब यहाँ पे ये क्या बेस बना हुआ है वो मैं आपके सामने रख दूँ। तो नीचे जो एक स्टॉप लॉस जो निकल के आ रहा है वो निकल के आ रहा है करीब पचास रुपये के आसपास। मैं आपको ये भी जो है क्लियर कर दूं कि प्रीवियस जो है 2021 में इसका जो लो था वो था करीब पच्चीस रुपये के आसपास का और बीस बाईस पच्चीस रुपये के आसपास का है। और यहाँ से अगर मैं आपको फिबोनाची लगा के दिखाऊं तो फिबोनाची जो है हम लगाते हैं 2021 के लो से, और 2021 में जो हाई बनाया है इसने वो बनाया है करीब करीब हंड्रेड रुपीज़ के आसपास का। तो यहाँ पे अब आप एक चीज़ ये और देखें कि स्टॉक ने जो है कभी भी अपना जो एरिया है नीचे का जो बेयरिश ट्रेंड है कभी भी जो है ये बेयरिश ट्रेंड में नहीं गया। बेसिकली सबसे बढ़िया बात तो ये है। और यहाँ भी अगर आप देखेंगे तो स्टॉक जो है बहुत जल्दी अपना जो है बुलिश ट्रेंड को पकड़ने की जो है कोशिश कर रहा है। तो एक ये चीज़ तो बहुत ही बढ़िया है। ऐसे स्टॉक बहुत ही कम जो है अब देखने को मिल रहे हैं, बहुत अच्छे खासे जो है स्टॉक्स के अंदर जो है एक डाउनफॉल देखने को मिला है। तो यहाँ पे ये बहुत ही अच्छी खासी बात देखने को मिल रही है इसमें कि ये अपने कभी भी अपने बेयरिश ट्रेंड में नहीं गया। मतलब आप देख सकते हैं 61.8% की रेजिस्टेंस का एक सपोर्ट जो है 61.8% की जो रेजिस्टेंस है उसका सपोर्ट लेके वहीं से जो है स्टॉक घूमता हुआ दिखा है। तो यहाँ पे ये प्योरली इंडिकेशन जो है दे रहा है कि यहाँ से जो है इसके अंदर एक अपसाइड बनती हुई दिख सकती है और जैसे जैसे करके जो है ये आपको अपसाइड दिखाएगा ये स्टॉक बहुत जल्दी जो है आपको फिर एक अच्छे खासे मोमेंटम में आपको जो है ये देखने को मिल सकता है। और ये अगर अस्सी रुपये का एरिया अगर ये क्रॉस कर लेता है बहुत जल्दी तो फिर जो है इसके अंदर एक और अच्छा खासा मोमेंटम आपको देखने को मिल सकता है। तो बिल्कुल जो है मेरे हिसाब से तो जो है ये बिल्कुल जो है मिस नहीं करना चाहिए इस स्टॉक को। इसके अंदर जो है रैली यहाँ से एक अच्छी खासी बनती हुई आपको दिख सकती है आने वाले टाइम में। तो बहुत ही बढ़िया स्टॉक और अच्छी खासी पोजीशन पे इस समय पे जो है ये चल रहा है, तो बिल्कुल जो है इसको मिस ना करें और इसको जो है बिल्कुल बाई किया जा सकता है। यहाँ से धीरे धीरे करके ये स्टॉक जो है फर्दर आपको अपसाइड दिखाने के लिए एक रेडी हो चुका है। नीचे पचास रुपये का स्टॉप लॉस इसके लिए जो है काम करेगा। डीपली स्टॉप लॉस जरूर है, लेकिन ये वर्कआउट करता हुआ जरूर दिखेगा और आपको जो है इसके अंदर हो सकता है कि इस साल के एंड तक अपना जो है ये एक या तो नया हाई लगा सकता है या अपने जो है हाई के आसपास भी पहुंचने की कोशिश ये स्टॉक कर सकता है। Thank you for watching this video. तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।